किसी भी इंडस्ट्री में अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि मेरा माल बन ही नी रहा, ध्यान से समझ रहा, कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ इंपोर्टेन्ट पॉंट्स हैं, कंप्लेंट्स हाती हैं न लोगों की, सर रोमटीरल पड़ा हुए प्रडक्शन पर ही नहीं चल रहा तो इसका मतलब उस फैक्टरी में फायर वीक है स्टार्ट करेंगे भृषा से अगर एनरजी फिल्ड की बात करेंगे तो भृषा से स्टार्ट करेंगे बट पंच तत्वों में बात करेंगे तो अगनी उस जगे की कमजोर हो गई है यानि कि ये पूरा साउथीस डिरेक्शन इस्ट ओफ साउथीस्ट मीन्स साउथीस्ट साउथीस्ट का इस्ट है न वो साउथ ओफ साउथीस्ट मतलब साउथीस्ट अगने कोन में आपको दिक्कत मिलेगी मिलेगी जब व्यक्ति कहते हैं हमारी मशीन ही नहीं चल रही कई लोग कहते हैं जी मशीन मंगाए वह छे मिने होगे मशीन चली नहीं रही जानि कि उस जगे की अगनी वीख है और अगनी के जितने देवता हैं शुरुवात से सवीता, फिर सवित्र फिर उसके बाद अकाश, अनिल, पूशा ये सब में कहीं न कहीं दिक्कत हो सकती है दर्शाते तो सब लोग यही चीज़ को है अकाश क्या कहता है? अकाश क्या कहता है? अकाश कहता है एक जगा जिसमें हम मैनिफेस्टेशन करें एक प्लेस अगर यह हॉल की बात करें तो हमारे लिए यकाश है ताकि हम यहाँ पर एक कोर्स को कम्प्लीट कर सकें इससपेस जहां पर अगनी प्रजलित होनी है सवीता, आपका पहला सपार्क भरिशा, आपका मंधन फ्रिक्शन स्पार्क कब आता है फ्रिक्शन के बाद फ्रिक्शन आती है फिर स्पार्क आता है फिर सवीत्र आपके पास अप्रोप्रीट फंडिंग ही नहीं आ रही ऐसी जगह पर आप लोगों को अगने कोन को मजबूत करना होगा फ्रिक्शन रेमेडी से कर सकते हैं देवतास को पर्टिकुलरली चेक कर सकते है अगर किसी इंडस्ट्री में कोई भी व्यक्ति ये कहता है कि हमारी फैक्ट्री में मशीन्स वर्क ही नहीं कर रही है तो मतलब वहां की अगनी दूशित हो चुगी है किसी भी फैक्ट्री में सारे इंपोर्टेंट पॉइंट्स चेक करने के बाद किसी फैक्ट्री में क्या कुछ जरूरी करना है इंपोर्टेंटली नौर्थीस में खड़ा बनाना ही बनाना है साउथ वेस्ट को हमें इन एनी केस हैवी करना ही करना है South West